नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Vivo T1 44W vs Samsung Galaxy M32 का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो T1 44W में 6.33 इंच जबकि Galaxy M32 में 6.27 इंच की लेंथ मिलती है, जो कि T1 44W से कम है। विड्थ की बात करें तो T1 44W में 2.9 इंच जबकि Galaxy M32 में 2.91 इंच की विड्थ मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। बात करें थिकनेस की तो T1 44W में 0.33 इंच जबकि Galaxy M32 में 0.37 इंच की थिकनेस मिलती है, जो कि T1 44W से ज़्यादा है। अब बात करते हैं वेट की तो T1 44W में 182 ग्राम्स जबकि Galaxy M32 में 196 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि T1 44W से ज़्यादा है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो T1 44W में AMOLED जबकि Galaxy M32 में सुपर AMOLED की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही 20:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो T1 44W में 6.44 इंचेस जबकि Galaxy M32 में 6.4 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन दोनों फ़ोन में सेम ही 1080 बाई 2400 मिलता है। Screen to body ratio T1 44W में 84.49% जबकि Galaxy M32 में 83.89% मिलता है। बात करें PPI density की तो T1 44W में 409 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Galaxy M32 में 411 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो T1 44W में 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा, मैक्रो कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। और Galaxy M32 की बात करें तो इसमें 4 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फ़ोन में 7 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं।
अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो T144 में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 3 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Galaxy M32 में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो T144 में Adreno 610 जबकि Galaxy M32 में Mali G52 MC2 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो T144 में Qualcomm Snapdragon 680 और Galaxy M32 में MediaTek Helio G80 मिलता है। बात करें रैम की तो T144 में 3 वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 4 GB, 6 GB, 8 GB की रैम मिलती है, जबकि Galaxy M32 में 2 वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 4 GB, 6 GB RAM मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो T144 में 3 वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 128 GB, 128 GB, 128 GB की स्टोरेज मिलती है, जबकि Galaxy M32 में 2 वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 64 GB, 128 GB storage मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो T144 में अप टू 1 TB जबकि Galaxy M32 में अप टू 1 TB है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो T144 में Android V12 जबकि Galaxy M32 में Android V11 देखने को मिलती है। बैटरी T144 में 5000 mAh जबकि Galaxy M32 में 6000 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो T144 में 3 कलर्स जबकि Galaxy M32 में 2 कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो T144 में 3 वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 4 GB RAM 128 GB storage के साथ 14,499 रुपीस, 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 15,999 रुपीस, 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 17,999 रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें Galaxy M32 की तो उसमें 2 वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 16,999 रुपीस, 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 16,999 रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Vivo T1 44W में 7 फ़ायदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Samsung Galaxy M32 की तो उसमें 7 फ़ायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Galaxy M32 आगे है, मेन कैमरा में Galaxy M32 आगे है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में T1 44W आगे है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme 9 Pro 5G है, दूसरा Xiaomi Redmi 10A है, तीसरा Realme C21Y है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme Narzo 55G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।